कि याद करिए यहां संकज मोचल मंदी गुजरात में अप्षर हाम अयोध्या हमारे आप्षा के केंगरों पर कि यहां पर आर्थि कर रहे निर्दोष भक्तों की कायर का कौन हच्चा को लाद कर आज भी मर्म सिहर जाता याद करियों समय की सरकार हर हमले के बार वारता के अलावा कुछ नहीं करती साथ्यों इनी परिश्वित्यों में काशिय यह हुए तुर एंपी रहिली प्रियम बंद्ये का आशिवार दिया मुझे 130 करोर भास्यों के विश्वास की ताकप दिया आतल्यों को उनिकी भास्णा में जवाब देने का ताहत दिया हमने उन्हें बता दिया कि नया भारत सहता और कहता नहीं है न वो चहता है न वो कहता है वो आतन को मुझे तोर जवाब देता है भाई और देनों आज आप भी देख रहे हैं कि किस तरह हमने आतन के सरपरस्तों को अलग थलग कर दिया है अंतर रास्तिय मंच अब पाकिस्तान के रोने पर ज्यांग नहीं देता है जिने वो अपना समझते से वो अब उने छोर की से दुनिया ने उनकी फंडी समर्थन सब पर कारगर रोख लगाने में भारत का मजबुत दात दिया इसके अलावा देश के भीतर भी हमके चौंग सरफा सक्ति बनाएं रखी है हमने मानवतावाद का फर्टी चोला पहनने वाले और ऐसे खतरना कुछ संगधनों पर भी लगाम कसी जो आतल की फसल के लिए खाद पानी का इंतजाम करते है सरकार के ऐसे ही प्रयाशा का ही रतिजा है कि बीटे पांच वर्षों में भारत में किसी सहर्ट किसी परित्र स्थान या मंदिर पर कोई आतं की हमला नहीं हो सका इतना बड़ा कुम्ब का मिला सुख सांति के साथ देश ने अनुखाउट गया आतंगवाद अब दम्मु कस्मीर के बहुत थोड़े से जायरे में सिमत कर रह गया और मैं आपको इतना भी बता दूँ पुलवावा में उन्होंने हमारे चारीज जमानों को शरीच किया था इस हमले के बाद उसी छेत्र में अब तक हो सकता है मैरे बोलते से मैं आपना बड़ भी जाए अब तक 42 आतल रवाजियों को सिकाने लगाया जाए चिकाने यह हमारा काम करने का परीचा है कर दो